हेलो स्टूरेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूरेंट्स मेरा नाम है लोकेदे सिंग्राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी क्लास 7 एकलव्य बेच का बेच के फ्रेक्शन्स चेप्टर का लेक्चर न जाएगा उसको समझने में आसानी होगी तो चलिए शुरू करते हैं तो आज का हमारे जो टोपिक है वह एडिशन और फ्रेक्शन्स को कैसे एड किया जाता है जैसे नॉर्मल एडिशन आप लोगों को आता होगा आप लोगों ने चोटी क्लासेज में सीखा होगा लेकिन फ आपको देखियें हमारे को इसको एड करने के लिए प्रोसेजर फोलो करना है उसके लिए दो इस्टेप में यहां लिख दिये यह आप लोगों को पेपड में नहीं लिखनी है कभी भी एक्जामीनेशन वगेरा के लिए आप लोगों को जैसे कोई क्युस्ट आता है में कि अब लोगों को एड करना है तो आप लोगों को यह steps महीं लिखनी है वहाँ पर क्या करना है हमारे को direct aid करना वसे तो केवल तरीका बता रहा हूं लिख मैंने तरीका एक तो है बोलके मैं अगर आप लोगों को बता हूं तो है अब याद रहेंगा बाद में भूल जाोगे फिर आप लोगों को फिर से दुबारा question करोगे तो फिर पूछोगे कि क्या तरीका था वो दिमाग से निकल जाएगा तो मैंने वो तरीका यहां लिख दिया तो यह तरीका आप लोगों को याद रहेगा तो आप क्या कर सकते हो किसी भी question को assess all कर सकते हो देखिए तो पहली step में क्या करते है find the LCM of denominators denominators का में क्या लेना है LCM लेना LCM एक बार ले लिया उसके बाद में क्या करना है तो पहले काम करते है LCM ले लेते हैं फिर यह second वाली step पर आते हैं तो देखो तो जब आप लोग LCM of 5,15 लोगे तो वो आएगा 15 आप अलग से लेके देख लेना मैंने यहां पर लिख दिया लेने के बाद में क्या करोगे LCM को ऐसे लिख दिया यह यहां पर LCM है ध्यान लग अब हमें क्या करना है इस LCM को ध्यान से सुनना डिनोमिनेटर से डिवाइड करना है मतलब ये denominator है ये denominator है तो दोनोग इनोमिनेटर से डिवाइड करना है 3 होगे तो तीनों से डिवाइड करना है ठीक के एक बार में अलग अलग पहले हम इसको पिक करेंगे हमें क्या करना है यह सब काम्राफवर्क के वाला है यह केवल समझाने के लिए है कि हमें इस Lcm को यारी 15 को इस denominator 5 से डिवाइड करना कितने time होगा three time divide होगा यह हमारा result आ गया इसको मतलब LCM denominator से divide करेंगे तो कुछ result आएगा वह result हमारा पास कितना है 3 अब हमें क्या करना है इस result को numerator से मतलब इसको जब पहले कर जाया ना तो पहले हमारा LCM को denominator से divide करना है फिर जो भी result आएगा उसको इस numerator से multiply करना है तो आप लोग जब बहुत सारे questions कर लोगे तो यह चीज़े आप लोगों को automatically याद हो जाएगी तो देखें तो इसको result को multiply किया तो कितना है थ्री थ्री जा 9 आया तो जो भी 9 आएगा उसको यहाँ note करना है I hope आप लोगों को इसका meaning समझ में आगया होगा अब इसको वापस से इसके लिए भी repeat करना है तो बीच में क्या addition है तो हम क्या लगा देंगे addition का sign लगा देंगे फिर इस 15 को क्या करना है इस 15 से divide करना है one time होगा फिर 1 को 7 से multiply करना है 7 होगा I hope आप लोगों को इस चीज समझ में आगयोगी मैं अभी के लिए तो लिख देता हूं कि इस 15 को इस 15 से divide करने one time होगा फिर इस 1 को जो भी result आया है इसको numerator यहनी 7 से multiply करेंगे तो 7 आएगा उसको हमने यहां लिख दिया अब simple उपर 8 करना है माइन और 7 कितना हो जाएगा 16 और नीचे कितना आगया 15 आप चाहो तो यहीं छोड़ सकते हो और आप चाहो तो क्या कर सकते हो कि यह अगर mixed fraction में convert हो रहा है अब mixed fraction में कैसे convert करता है इस सारी चीजे हम already पहले आप दूसरे lecture में already देख चुके हैं तो आप वहां जाके एक बार देख लीजिए यहां में direct convert करके बता रहा हूं तो देखो 15 से हम क्या करेंगे 16 में divide करेंगे तो क्या होगा one time divide होगा कितना बचेगा one बचेगा तो मैंने बताया जितने time divide होगा यहां चाहेगा remainder उपर आता है यह वाला पार्ट ऐसे कैसे आ जाता है तो इसको mixed fraction में भी convert कर सकते हो इसको आप लोगों को इस चीट अच्छे से समझ में आ गई होगी इसको आप अच्छे से note कर लेना वीडियो को पोच करके अब आम इन पाचों करके देखते जिससे आप लोगों ने यह जो concept सीखा यह बिलकुल अच्छे से clear हो जाएगा तो देखे अब यहां पर क्या करना है एड करना है इन पाचों के संस में यहां पर दो फ्रेक्शन है या तीन है यहां दो है यहां तीन है और यहां चार फ्रेक्शन दिए में तो हमारे को तो वही स्टेप सोलो करनी है सबसे पहले लेना है जब 9 और 12 का LCM लोगे तो आप लोग देखना LCM इनका कितना आएगा 36 आएगा क्योंकि 36 वो नंबर है जिसमें 9 से भी डिवाइड होता है 12 से भी डिवाइड होता है 36 से छोटा कोई सा भी नंबर नहीं है तो इनका LCM कितना आया 36 तो आप क्या करते है 36 को 9 से डिवाइड करेंगे तो 4 ताइम डिवाइड होगा फिर 4 को 8 से मल्टिप्लाई करें तो 4 एड जा कितना होगा 32 होगा आप लोग मेरी बात को अच्छे से सुन रहे होंगे और समझने की भी कोशिस कर रहे होंगे 36 को 12 से डिवाइड करेंगे तो 3 टाइम होगा और 2 और 1 3 हो गया और निचे कितना है 36 या तो चाहो तो यहीं छोड़ दो तो अभी उसने बोला निया कि मिक्स्ट में लिखना तो अभी काम करते हैं यहीं पर इसको स्टॉप कर देते एक चीज़ और ध्यान रखना यहां तक हमने करने के बाद में क्या करना है यह भी करना पड़ेगा अभी एडिडिसिबल फॉम क्या होती है इसको मैंने लेक्चर नमबर 3 में कवर किया है अब प्लेलिस्ट में जाके उसको देख सकते हो तो अभी तो यहां पर क्या हो रहा है कि आगे सोल नहीं हो रहा है क्योंकि यह दोनों नंबर किसी एक नंबर से डिवा आप निकालके देख लेना तो यहां क्या लिखे लेंगे 48 सिमिलरली जो हमने दो के लिए किया था आप तीनों के लिए करने है तो इस 48 को 12 से डिवाइट करेंगे 4 ताइम होगा 4 को 7 से मल्टिप्वाई करेंगे 28 आएगा फिर इस 48 को 16 से divide करेंगे 3 time होगा 3 को 11 से multiply करेंगे 33 आएगा फिर इस 48 में 24 से divide करेंगे 2 time होगा और 2 को 9 से multiply करेंगे तो 18 होगा I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आगए यूगी अब simple उपपरवालों को 8 करना है तो क्या होगा देखो 8 और 3 11 11 और 9 19 19 और केरी कितना आया 1 1 और 1 2 2 3 5 5 और 2 7 हो गया और divide by कितना हो गया 48 तो देखो ये भी साहद आगे किसी से divide नहीं हो रहा है कि 79 किसी की भी table में नहीं आता है तो इसको भी हम यहीं पर छोड़ देंगे यही हमारा क्या हो गया answer हो गया I hope आप लोगों को ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा एक बार ओर देख लेना cross verify कर लेना कि हमने क्या किया है वो 48 में 24 से divide किया 2 time होगा 2 को 9 से multiply किया 18 आएगा सही है 48 में 16 से divide करेंगे 3 time होगा 3 को 11 से multiply करेंगे 33 आएगा ये भी ठीक है 48 को 12 से divide करेंगे तो 4 time होगा 4 को 7 से multiply करेंगे 28 आएगा अब इनको 8 करके देख लो तो 8 करने पर 79 यह आ रहा है कि देखो पहले इसको 8 कर लो देखो 20 और 30 50 और 51 60 60 और यह कितना हो गया 76 3 79 सही है बिल्कुल हमने सही किया है यह हमारा क्या हो गया आंसर हो गया यह हमारा आंसर हो गया अब आगे देखो अब यहां क्या है पहले mix form में दे दिया तो हमारे को पहले mix fractions को किसमें improper में convert कर लेते इंप्रोपर में convert करने के बाद में तो फिर ऐसा ही बन जाएगा तो कैसे convert करते हैं इन दोनों को multiply करते हैं जो भी result आएगा उसको इसमें 8 कर देते हैं तो 4 8 जा 32 32 और 3 कितना हो जाएगा 35 और नीचे कितना है 4 बीच में plus है तो प्लस लगाएंगे 4 5 जा 50 और 50 और 2 कितना हो गया 52 डिवाइड बाइ 5 आप लोगों को इस चीज समझ में आ गई होगी अब दोनों का LCM लो तो जब LCM लोगे तो वो कितना निकल के आएगा 20 निकल कर आएगा तो इस 20 में 4 से डिवाइड करो 5 टाइम डिवाइड होगा इस 5 को 35 से multiply करो कितना आ है वो सारी चीज आप लोगों को आती है यहां पर टाइम ज्यादा नहीं लगे इसलिए मैं डाइरेक्ट बोल देता हूं कि इसको से multiply करने पर इतना आएगा यहां पर 20 को 5 से डिवाइड करोगे तो 4 टाइम होगा क्योंकि 4 5 4 जा कितना होता है 20 होता है और इस 4 को 52 से क्या क करेंगे जब सको multiply करेंगे तो कितना होगा 50 को पेलेगे इसको समझ पा रहे होगे इसके बाद में क्या करते है दोनों को 8 कर लेते तो 8 करने के लिए हमारे को क्या करना है देखो 8 और 5 कितना हो गया 13 का 3 होगा किरी कितना ऐगा वन लगए 1011 प्लस 7 एट हो गया और 2 और 1 3 हो गया और नीचे कितना आ जाएगा 20 आ जाएगा अब यहाँ पर देखो question में हमारे को जो results थे वो किस form में दिये हुए थे mixed form में दिये हुए थे तो हमें answer को भी mixed form में convert करना है तो कैसे convert करते हैं 3 8 3 को 20 से divide करो 1 time 20 minus 18 फिर 3 से divide करो 9 time 180 minus 3 I hope आप लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई होगी कि मैंने कैसे किया है तो अब इसको कैसे convert करेंगे कि 19 तो जो क्यों सेंट है वो तो यहाँ आएगा जो भी remainder बचा वो ऊपर आ जाएगा और जो भी denominator था वो कहां जाएगा नीचे आ जाएगा तो इसका final result क्या हो गया 19 and 3 by 20 I hope आप लोगों को यह चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी अब हम आगे बढ़ते हैं अब 3 वाला मतलब irrational numbers वाला 3 का दे दिया मतलब mixed fraction वाला 3 में दे दिया तो similar वो ही करना है पहले तो improper में convert करो तो convert कैसे करें 3 5 जा कितना होगा 15 और 4 19 by 5 10 to 20 प्लस 3 कितना होगा 23 by 10 15 बन जा 15 और 1 16 by 15 फिर यहां 3 होगा LCM लोगे तो आप लोग लेके देख लेना LCM कितना हैगा 30 आएगा अब 30 को 5 से divide करोगे तो 6 time होगा अब 6 को क्या करोगे फिर 19 से multiply करोगे तो आप 19 से multiply करोगे तो यह कितना हैगा 1 1 4 आप लोग करके देख लीजे 6 से multiply करो 9 4 जा 54 होता है केड़ी कितना हैगा 5 आएगा 6 1 जा 6 और यह 11 होगा I hope आप लोगों कोई चीज समझ में आ गई होगी फिर यहां बीच में plus है तो plus इसको इससे divide करेंगे 3 टाइम होगा 3 को 23 से multiply करेंगे तो 69 आएगा फिर इसको इससे divide करेंगे 2 टाइम होगा 2 को 16 से multiply करेंगे तो कितना आएगा 32 आएगा फिर इससे सबको aid करना है तो देखो 2 और 9 11 यहां मैं direct कर देता हूँ यह 100 है फिर ये कितना है 10 है तो 110 110, 170 100 बैस देखो यहां पर 100 है फिर ये कितना है 30 तो 130 हो गया फिर 190 हो गया फिर 200 हो गया फिर 200 और ये हो गया 13 और ये हो गया 15 तो ये कितना हो गया 215 divided by 30 तो अगर किसी से दोनों same number से divide हो तो हमें करना पड़ेगा तो देखो simplest form में लिखना है तो ये देखो 5 से 6 time divide होगा 5 से 4 time 1 3 43 time divide होगा I hope आप लोग इस चीज को समझ पा रहे होंगे अब आगे किसी से भी divide नहीं होगा तो हम इसको क्या करेंगे mixed में दिया वा था तो mixed में लिखना पड़ेगा इसको इससे divide करो 7 time होगा 42 एक बचेगा तो एक को उपर लिख देंगे और 6 को नीचे लिख देंगे I hope आप लोगों को इस चीज समझ में आगे योगी तो इसका final result क्या होगा 7 and 1 by 6 अब 4 वाला क्योंसा नहीं इसमें ये तो पहले से ही क्या है इंपर फ्रेक्शन दिया वहए इन तीनों को यहाँ पे क्या किया गया है mixed में दिया गया है तो हमारी को इंको mixed को क्या करना पड़ेगा improper में convert करना पड़ेगा यह तो proper है यह mixed है तो mixed को improper में convert कर लेते हैं तो इस तो 2 upon 3 है से कैसे आएगा 6,3 जा 18 18 प्लस 1 कितना होगा 19 अप्वन 6 प्लस 4 9 4 जा 36 36 और 2 कितना होगा 38 डिवाइड बाइ 9 प्लस 18 तू जा 36 36 और 5 कितना होगा 41 डिवाइड बाइ 18 I hope आप लोगों कोई चीज़ समझ में आ गई होगी जब इन सब का LCM लोगे तो LCM निकल के आएगा 18 3 टाइम होगा 3 को 19 से मल्टिप्लाई करना है 57 आएगा फिर 18 को क्या करना है 9 से डिवाइड करना है 2 टाइम होगा 2 को 38 से मल्टिप्लाई करना है तो आप यहाँ करके देख सकते हो 2 को 38 से मल्टिप्लाई यहाँ पर 6 टाइम होगा और यहाँ पर 6 और 1 7 तो कितना आ गया 76 फिर यहां पर 18 को 18 से डिवाइट करेंगे 1 टाइम होगा 1 को 41 से मल्टिप्लाइ करेंगे 41 होगा आप लोग यह चीजे समझ पारे होंगे कि मैंने कैसे किया है थोड़ा स्पीडली कर रहा हूं मैं लेकिन आप खुद करके देखना तो आप लोगों का भी यही रिजल्ट टिकल कर आएगा अब उपर सबको एडिशन करना इनका तो यहां क्या होगा देखो इन दोनों को 8 देखो यह तो 4 और 1, 7 और 1, 8 बन गया और 5 और 4 कितना हो गया, 9 हो गया अब इन दोनों को 8 कर लो 6, 1, 9, 9 कितना हो गया, 18 तो कितना हो जाएगा, 186 अपों 18, I hope आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी, अब देखो आप इसको simplify करोगे, simplify कैसे कर सकते हो या तो पहले दोनों 2 से डिवाइड हो रहे हैं, या आप सोच पा रहे हो तो दोनों किस से डिवाइड हो रहे हैं, यह दोनों के दोनों 6 से डिवाइड हो रहे हैं, तो देखो, यह 6 से कितने टाइम होगा, 3 से कितने टाइम होगा, तो 6 से कितने टाइम डिवाइड होगा, 3 में लिखना है तो 3 से डिवाइट करो 10 टाइम होगा एक बचेगा उसको उपर लिख देंगे और नीचे कितना है 3 तो हमारा फाइनल इजल्ट क्या हो गया 10 & 1 by 3 I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी इसे आप अच्छे से सोल किया जाता है तो देखिए क्योसन को पहले अच्छे से पढ़ते हैं जो जो चीजें हमारे को गिवन है क्योसन में उनको एक बार लिख लेते फिर आगे सोचेंगे कि हमारे को इसको आगे कैसे सोल करना है तो देखो क्या बोला है अनीता बाट बाट का मतलब हो गया खरीद ना ठीक है परचेज भी बोल सकते हो 3 and 3 by 4 kg apples वो क्या करती है 3 and 3 by 4 kg apples खरीती है and 4 and 1 by 2 kg kg यानि किलोग्राम गवावा गवायन अमरूत खरीती है what is the total weight of the fruit purchased by her तो जैसे मानलो कि वो एक घर से बेग लेके जाती है अब आजकल तो क्या हो गया है प्लास्टिक, single-use plastic को बेन कर दिया है तो मानलो कि वो घर से अपने साथ में कपड़े का बेग लेके गई है आप लोगों को भी क्या करना चाहिए कि घर से ही कपड़े का बेग लेके जाहिए जिससे कि जो polythene वगेरा है जो single-use plastic है उसको आपको कम से कम यूज करना पड़े क्योंकि वो हमारे environment को बहुत ही ज्यादा damage कर रहा है हमारे यह पर देखा होगा आप लोगों ने सर्दी, गर्मी और बरसात यह जो तीनो cycle जो पहले proper तरीके से काम करते थे अब इनकी जो duration है वो किसी की कम हो गई, किसी की ज्यादा हो गई गर्मिया बहुत ज्यादा पड़ने लग गई है तो यह सारी चीजे हमारी वज़े से हो रही है environment को हम क्या कर रहे है नुकसान पहुचा रहे है तो हमें भी अब क्या करना है गौर्मेंट ने जो यह step लिया है वो अटोमेटिकली क्या हो जाएगा हमारे environment को डेमेज करना बंद कर देगा तो देखें यहां क्या है उसने कुछ फलफूरूट खरी दे है यहां उसका इस टाइप का बेग है ठीक है उसने यहां पे एपल रख रखे है कुछ ऐसा ही दिखता होगा ड्रोइंग का मजाक मत उड़ाना प्लीज और यहां से कुछ गवावा अमरूद इस टाइप से उसने मतलब किस अलग-अलग टाइप की सेव के आते है तो यहां पे गोल भी बना देता हूं में तो देखो इस टाइप से उन्होंने अमरूद खरी दे तो यहां पे जो सेव खरी दे वो कितने किलोगराम है सेव 3.4 किलोगराम तो एपल से और यह क्या है गवावा गवावा कैसे रीड करते हो देख लेना यह कितने है 4 and 1 by 2 किलोगराम तो जब वो ऐसे लेके आईगी तो उसको गवावा यानि कि अमरूद का भी वजन दिखाई होगा उसके अंदर फील होगा और सेव का भी वजन फील होगा तो यहां दोनों का वजन दिया होगा तो हमें एक काम करते हैं पहले लिख लेते हैं तो हम बोलेंगे weight of apples apple का weight कितना है वो कितना होगा 3 and 3 by 4 किलोग्राम ऐसे ही weight of guava या guava कैसे पढ़ते हो देख ले न 4 and 1 by 2 किलोग्राम ठीक है अब हमें तो total weight निकालना है fruits का वह दो तरीके के fruits खड़ी थे हैं तो हम बोलेंगे total weight of fruits total weight of fruits बड़ाबर क्या होगा वह दोनों का weight को add करते हो तो simply वह एड ओचाएगा जैसे मानलो 1 kg हम लोग क्या खरीद के लाते है apple खरीद के लाते है 2 kg गवावा खरीद के लाते है या कुछ और फल केले या बनाना वगेरा खरीद के लाते तो दोनों का sum करते है total 3 kg हमने क्या किया fruits करीदे तो simple क्या करो total weight of fruits का मतलब हो गया weight of apples weight of apples plus weight of guava इन दोनों को aid कर लो weight of apples कितना है यहां लिख देता हूँ मैं 3 and 3 by 4 plus यह कितना हो गया 4 and 1 by 2 इन दोनों को हमें क्या करना है aid करना है तो aid करने के लिए पहले क्या करना पड़ेगा mixed में है तो improper में convert करना पड़ेगा 4, 3, 12 12 और 3, 15 यानि 15 upon 4 बीच में plus है तो plus 2, 4, 8, 8 और 1 9, 9 by 2 I hope आप लोगों को यहां पर समझ में आगया होगा फिर यहां पर आगे क्या करना है फिर से aid करना है तो मतलब यहां क्या होगा अभी तो हमने convert किया किवाल अब aid करना है 4 और 2 का जब हम लेंगे LCM तो वो कितना आएगा 4 आएगा इस 4 में 4 से divide करोगे 1 time होगा 1 को 15 से multiply करोगे तो 15 आएगा फिर इस 4 में 2 से divide करोगे 2 time होगा फिर 2 को 9 से multiply करोगे 18 आएगा जब इन दोनों का sum करोगे तो आएगा 33 आएगा 33 आएगा लेकिन हमारे को final result इसमें नहीं लिखना है हमारे को final result क्या करना है mixed में convert करके लिखना है क्योंकि total fruits यहां पे जो अलग-अलग weight दे रखा था वो mixed में दे रखा था तो इसको इसे divide करो एट टाइम डिवाइड होगा 32 हो गया वन बचा उसको उपर लिखना है और नीचे 4 आ गया और इतने किलोग्राम और result किलोग्राम में लिखना है क्योंकि fruits क्या थे किलोग्राम थे I hope आप लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई होगी तो हमारा final result क्या हो गया 8 and 1 by 4 किलोग्राम अब हम अगला question करते है तो देखो ए रेक्टेंगुलर seat of a paper यह जी 15 and 3 by 4 cm long and 12 and 1 by 2 cm wide find its perimeter अब पहले तो question को समझ के हम क्या करेंगे उसका एक diagram बना लेते है रफली तो देखो एक rectangular seat है मतलब इसकी shape कैसी है रेक्टेंगल किये तो यह क्या है rectangular seat rectangle में दो चीज़े होती है एक तो होती है उसकी length तो यहाँ पर वो length कितनी कितने मतलब centimeter long है long का मतलब है उसकी length given तो उसकी length है इसको हम L से denote कर देते हैं वो कितनी है 15 and 3 by 4 cm इसको मैं साथ के साथ convert भी कर देता हूँ इसको इससे multiply करेंगे 60 आएगा 60 को 3 में 8 करेंगे तो 63 divided by 4 cm I hope आप लोगों कोई चीज़ समझ में आ गई होगी यह इसकी width है या फिर breadth पहुँच सकते हो तो इसकी width कितनी है जिसको हम B बोल देते हैं बराबर कितनी है 12 and 1 by 2 cm और which is equal to 24 plus 1 25 divided by 2 cm यह तो question में given था तो given क्या-क्या है वो हम लिख लेते हैं मतलब मैं अलग से लिख देता हूँ कि length of rectangular seat मैं बार-बार rectangular नहीं लिख रहा है seat बोल रहा हूँ तो आप लोग समझ जाना कि rectangular की बात हो लिए बराबर क्या होगा 63 upon 4 cm यानि एक्चल में कितना था 15 and 3 by 4 cm जो कि convert होके क्या बन गया 63 upon 4 cm उसके अलावा जो width है यानि जिसको width भी बोलते है width of seat given है देखो कितना आया था 12 and 1 by 2 cm और यह कितना हो जाएगा 25 by 2 cm I hope आप लोग यह चीज़ अच्छे से समझ पा रहे होंगे अब देखिए हमें निकालना perimeter अब यह perimeter का meaning क्या होता पहले समझ लेता है perimeter का मतलब होता है कि जो boundary है ना boundary यह boundary कितने लंबी है यह बताना है तो boundary को पहले मैं समझा देता हूं कि क्या होगा तो perimeter of rectangle rectangular seat बराबर क्या हो जाएगा लैंध प्लस यह B है तो यह भी B होगा यह L है तो यह भी L होगा L प्लस B प्लस L प्लस B मैं इसका एक्च्छल में आप लोग को formula भी बना देता हूं आप चाहो तो direct उसको भी पूच कर सकते हैं L और L क्या हो गया टू ताइमस यूज होए तो इसको कैसा लिख सकते हैं 2L लिख सकते हैं कैसे लिखा है कि इन सब को हम लोग क्या करेंगे आगे एक चेप्टर आएगा algebraic expressions उसमें डीटेल में समझेंगे कि इनको ऐड कैसे किया लाता है अभी के लिए मैं ध्यान को एफ और ल कितना हो गया 2L प्लस बी और वी कितना हो गया 2B अब इन दोनों में 2 आ रहा है दोनों को काम ब्रेकिट के बाहर निकाल लेते हैं और ब्रेकिट के अंदर क्या हो गया L plus B बच गया L बच गया यहां B बच गया आप चाहो तो देखो वापस से मल्टिप्लाइ करो गया तो फिर इससे भी मल्टिप्लाइ करोगे तो तो यह ऐसे कैसे बन जाएगा तो हमारा फाइनल फॉर्मुला क्या बन गया 2 L plus B यानि 2 multiply length plus width तो पहले ब्रेकिट सोल किया जाएगा फिर उसको 2 से multiply कर देंगे तो देखो क्या आएगा 2 multiply यहां L, L कितना है length कितनी है 63 upon 4 plus width कितनी है 25 upon 2 पहले तो multiply तो ऐसे कैसे चलने तो ब्रेकिट के अंदर दोनों का LCM लेंगे तो क 63 आएगा फिर इस 4 में 2 से divide करेंगे 2 time होगा 2 को 25 से multiply करोगे तो 50 आएगा अब इन दोनों को add कर दो तो जब add करेंगे हम मैं यहां लिख रहा हूं बाकी का solution तो कितना आएगा देखो 6 और 5 11 plus 1 1 1 3 divided by 4 और बाहर क्या चल रहा है 2 चल रहा है इस 2 से यह देखो 2 time divide होगा इतना आप लोगों ने कहीं नगाई सिखा हूआ होगा 21 जा 2 22 जा 4 यह उपर और नीचे divide की form में है बीच में multiply लेकिन यह numerator denominator में है इसलिए आप चाहो तो proper तरीके से कर लो 2 को क्या करो पहले multiply कर लो 1 इससे तो यह कितना होगा 2 2 6 divided by 14 हो जाएगा अब यह दोनों क्या कर सकते यह दिदुसिबल फॉर्म में convert करने के लिए same number से divide कर सकते हो तो यह कितना होगा 113 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 2 से divide होगा तो 2 हो जाएगा लेकिन हमें answer इसी में नहीं लिखना हमें किसमें लिखना है इसको हमें mixed में convert करना है क्योंकि हमारे बेटा थे starting में दिए सिक्स टाइम ट्वेल माइनस वन तो 56 एंड वन बाई तू सेंटीमिटर यह क्या हो गया पेरिमिटर हो गया आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी वीडियो को पोज करके इसको अच्छे से नोट कर दीजिए अब हम एक छोटा सा टोपीक और रहे हैं उसको देख लेते हैं उसके बाद में आप लोगों के लिए दो homework questions लिखे हैं मैंने यह आप लोगों को solve करने है और जो भी आप लोगों के रिजल्स आते हैं answers निकल के आते हैं उनको आपको comment करके बताना है तो देखें लास्ट अपिक क्या है हमारा आज का properties of addition of fractions addition of fraction मतलब fractions को aid करने से related कुछ दो properties है उनको आमेसा याद रखना है वो क्या है पहले मैं आप लोगों को explain कर देता हूं फिर उसका आप लोगों को एक example के तुरू भी समझाने की कोशिज करूंगा तो देखो पहला क्या बोला addition of fractions is commutative अभी commutative का क्या मतलब है इसको ऐसे समझो मैं अगर बिना fraction के अगर बात करूं जैसे 2 प्लस 3 करो कितना आएगा 5 और 3 प्लस 2 करो वो भी कितना आएगा 5 यानि कि अगर हम numbers को swap कर दे आपस में बदल दे तो फिर aid करके देखे addition करके देके fractions का तो result पे कोई भी क्या आएगा same ही आएगा तो हम बोल सकते हैं कि इस वाली property का मतलब है कि a by b plus c by d यह दो fraction हो सकते कोई भी fraction हो सकते या तो यह कर लो या फिर c by d plus a by b कर लो दोनों का meaning क्या है same ही है for example 1 upon 2 plus 3 upon 4 बोल दो या फिर 3 upon 4 plus 1 upon 2 बोल दो दोनों का meaning same है दोनों को aid करने पे same ही result निकल कर आएगा I hope आप लोगों को एचीज अच्छे से समझ में आ गई होगी अब है अगला है addition of fractions is associative अब associative का क्या मतलब है जिसे इसी की तरीके से में एक example बताऊं 2 plus 3 plus 5 है तो अब हमको तीनों को या तो एक साथ 10 मतलब अगर तीन numbers हमारे को rational numbers दिये हैं तो तीनों में से किनी भी दो को हम पहले 8 कर सकते हैं फिर तीसरे को उसमें बाकी जो रिजल्ट आएगा उन दोनों का उससे एड कर दे तो जो रिजल्ट होगा वो same ही रहेगा तो यहां बोल सकते हैं कि अगर a by b plus b by c c by d plus e by f हमारे पास fractions है पहले इन दोनों को एड करके फिर इसमें एड कर दो या फिर पहले इन दोनों को एड कर लो और उसमें क्या कर लो e by f को एड कर लो रिजल्ट सेम ही आएगा तो इस प्रोपर्टी को क्या बोला जाता है असोसीटिव प्रोपर्टी आप लोगों को इसका मीनिंग समझ में आ गया होगा इसका एक्जाम्पल इस तरीके का बना के आप खुद भी लिख सकते हों इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर खतम होता है इनके होमवर्क को आप लोगों को करना है और कॉमेंट करके बताना है कि हमारा या आपका क्या रिजल्ट आता है वो भी क्या होगा आप कॉमेंट करके हमें बता देना इसके साथ ही अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे की आगे आने वाले सबी लेक्चर्स के आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहें तब तक के लिए थैंक यू